Hello everyone and welcome to Paul Brother. हाल ही में भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने यूएसए का विजिट किया, जिसने भारत और अमेरिका के रिलेशन को और स्ट्रॉन्ग करने का काम किया। इसके अलावा इस विजिट में दोनों देशों ने बहुत से अहम मुद्दों पर चर्चा करी। हालांकि अमेरिका में बहुत से ग्रुप ने पीएम मोदी के यूएसए विजिट का विरोध किया, जिसके पीछे उनका रीजन ये था कि पीएम मोदी के गवर्नमेंट के समय भारत में रह रहे माइनॉरिटी के ह्यूमन राइट का हनन किया गया है। पर इन सब विरोध को साइड में रखकर अमेरिका ने पीएम मोदी का ग्रैंड welcome किया। अब इससे ये बहुत ही साफ पता चलता है कि अमेरिका के लिए इस समय भारत बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। इसके अलावा पीएम मोदी के यूएसए विजिट के वजह से Pakistan के लिए प्रॉब्लम और बढ़ गई है। साथ ही में पीएम मोदी के यूएसए विजिट के बहुत सारे हाईलाइट भी रहे, जिसने सभी देशों का ध्यान पीएम मोदी के यूएसए विजिट की तरफ खींचा। साथ ही में आने वाले समय में दोनों देश किस तरह से अपने स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को और मजबूत तरीके से एस्टेब्लिश करेंगे, जानते हैं आज की वीडियो में। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। 20 जून 2023 को पीएम मोदी भारत से अमेरिका के विजिट के लिए रवाना हुए थे, यूएसए के प्रेसिडेंट जो बाइडेन के इनविटेशन को एक्सेप्ट करते हुए, जिसके बाद कई इंपॉर्टेंट मीटिंग को अटेंड करने के बाद 24 जून को पीएम मोदी इजिप्ट विजिट के लिए निकल गए। लेकिन यूएसए के इस विजिट को देखा जाए तो बहुत सारे हाईलाइट रहे, जिसमें पीएम मोदी ने अपने गुड बाय स्पीच में मेंशन किया कि इंडिया और यूएसए सिर्फ एग्रीमेंट और पॉलिसीज को फॉर्म नहीं करते, बल्कि दोनों देश मिलकर लाइफ्स, ड्रीम्स और डेस्टिनी को नया शेप देते हैं। साथ ही भारत और अमेरिका की पार्टनरशिप दुनिया को और बेहतर बनाएगी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के लिए। इसके अलावा व्हाइट हाउस में दोनों देशों के टॉप लीडर के लिए डिनर रखा गया था, जिसमें प्रेसिडेंट बाइडेन ने two great nation, two great friend and two great power कहते हुए पीएम मोदी का welcome किया। साथ ही इस डिनर में बिलीनियर और टेक वर्ल्ड से बहुत बड़े नामों को भी इनवाइट किया गया था। इसके अलावा पीएम मोदी ने यूएस कांग्रेस को भी संबोधित किया, जिसमें वन आवर लॉन्ग स्पीच शामिल था और ऐसा करने वाले वो पहले भारतीय प्राइम मिनिस्टर बने जिन्होंने दो बार ऐसा किया। साथ ही पीएम मोदी और बाइडेन के लिए जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस को व्हाइट हाउस में रखा गया था, जिसमें रिपोर्टर ने पीएम मोदी से भारत में रह रहे माइनॉरिटीज के राइट को इम्प्रूव करने पर सवाल पूछा, जिस पर पीएम मोदी ने बताया कि भारत एक डेमोक्रेटिक कंट्री है और डेमोक्रेसी हमारे डीएनए में है, जिस वजह से किसी भी तरह का डिस्क्रिमिनेशन जाति, धर्म या जेंडर के आधार पर नहीं किया जा रहा। इसके अलावा दोनों देशों के टॉप लीडर के बीच बायलैटरल मीटिंग को व्हाइट हाउस में रखा गया, जिसमें भारत की तरफ से M Q nine Reaper drone America से खरीदने की डील की गई। साथ ही इसरो और नासा का 2024 में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के जॉइंट मिशन की बात करी गई। इसके अलावा पीएम मोदी ने इंटरनेशनल योगा डे को यूएन के हेडक्वार्टर में लीड किया और नाइन्थ इंटरनेशनल योगा डे पर एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया, क्योंकि इस मौके पर सबसे अधिक देशों के लोगों ने हिस्सा लिया। साथ ही न्यूयॉर्क में पीएम मोदी ने टेस्ला के सीईओ एलॉन मस्क से मुलाकात करी। इसके अलावा कई और बड़े बिजनेस लीडर से भी मुलाकात करी, जिसका पर्पस भारत में इन्वेस्टमेंट को इंक्रीज करना रहा। लेकिन इस विजिट का जो सबसे बड़ा हाईलाइट रहा वो है भारत और अमेरिका द्वारा JOINT STATEMENT को इशू किया जाना, जिसमें वैसे तो बहुत सारे पॉइंट को मेंशन किया गया, लेकिन इसमें एक जो पॉइंट मेंशन किया गया जिसमें Pakistan को लेकर दोनों देशों ने एक साथ अपनी राय रखी कि Pakistan को सही तरीके से एक्शन लेना होगा ताकि इंश्योर किया जा सके कि Pakistan के द्वारा कंट्रोल किए जा रहे एरिया का इस्तेमाल टेररिस्ट एक्टिविटीज के लिए यूज नहीं किया जा रहा, जिसमें कहीं ना कहीं भारत के कश्मीर का वो हिस्सा जो अभी Pakistan के कब्जे में है उस इलाके का भी जिक्र किया गया है। अब इस स्टेटमेंट के बाद पूरे Pakistan में इस स्टेटमेंट पर चर्चा की जा रही है। साथ ही इस स्टेटमेंट ने Pakistan के लिए नई मुसीबत को खड़ा कर दिया है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि ये स्टेटमेंट सिर्फ भारत की तरफ से किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोला गया है, बल्कि ये स्टेटमेंट दोनों देशों के द्वारा रिटर्न बेसिस पर इशू किया गया है, जिससे कहीं ना कहीं ये साफ पता चलता है कि दोनों देश भारत और अमेरिका ने एग्री किया है कि Pakistan में टेररिज्म एक्टिविटीज होती है। और कहीं ना कहीं अब आने वाले समय में दुनिया के और भी बहुत सारे देश इस पर अपनी राय Pakistan के अगेंस्ट में रखते हुए नजर आएंगे, जिससे Pakistan की इमेज, जो कि हालांकि दुनिया भर के देशों के सामने बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन Pakistan की इमेज को और खराब करेगी। अब कुछ टाइम पहले Pakistan FATF के ग्रे लिस्ट में आने से खुद को बचा लिया था, लेकिन इस स्टेटमेंट के बाद अब FATF पर और प्रेशर पड़ेगा कि Pakistan में एक प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन किया जाए और देखा जाए कि क्या Pakistan में मनी लॉन्ड्रिंग या टेररिस्ट फाइनेंसिंग जैसी एक्टिविटीज को किया जा रहा है। अब आखिर FATF क्या है और क्यों कोई देश इसके ग्रे लिस्ट या ब्लैक लिस्ट में शामिल नहीं होना चाहता? FATF यानी कि financial action task force global money laundering और टेररिस्ट फाइनेंसिंग जैसे इलीगल एक्टिविटीज का ध्यान रखता है और ये ऑर्गेनाइजेशन इंटरनेशनल स्टैंडर्ड सेट करती है ताकि ऐसे इलीगल एक्टिविटीज जिससे सोसाइटी को नुकसान होता है उन्हें रोका जा सके। अब ऐसे में अगर किसी भी देश को FATF के ग्रे लिस्ट में शामिल किया जाता है तो इससे सबसे बड़ा नुकसान उस देश के इमेज को दुनिया के सामने होता है। साथ ही दुनिया के बाकी देश उस देश के साथ ट्रेड करना अवॉइड करते हैं, जिससे उस देश की इकोनॉमी पर बहुत नेगेटिव नुकसान पहुंचता है। साथ ही वर्ल्ड बैंक और IMF जैसे ऑर्गेनाइजेशन से भी उस देश को लोन इजीली नहीं मिलता, जिससे उस देश की प्रॉब्लम और बढ़ जाती है। अब ऐसे में इंडिया और अमेरिका के JOINT STATEMENT के बाद Pakistan के लिए प्रॉब्लम और बढ़ गई है और एक बार फिर से ऐसा हो सकता है कि Pakistan को FATF के ग्रे लिस्ट में डाल दिया जाए और अगर ऐसा होता है तो Pakistan के हालात जो कि अभी बहुत खराब हैं वो और खराब हो जाएंगे। इवन आने वाले कुछ टाइम में Pakistan को एक बड़ा लोन अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन को रिटर्न करना है, जो वैसे भी लगता नहीं है कि Pakistan रिटर्न कर पाएगा। और ऐसे में हो सकता है कि Pakistan को अपने एसेट सेल करने पड़े, जिससे शायद Pakistan लोन का कुछ अमाउंट रिटर्न कर पाए, लेकिन लॉन्ग टर्म में Pakistan की इकोनॉमी पर इसका बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट रहेगा। और ऐसे में अब अगर FATF के ज़रिए Pakistan में इन्वेस्टिगेशन किया जाता है और किसी भी तरह की इलीगल एक्टिविटीज़, मनी लॉन्ड्रिंग या टेररिस्ट फाइनेंसिंग से रिलेटेड पाई जाती है तो एक बार फिर से Pakistan एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट में चला जाएगा। अब अगर ये स्टेटमेंट सिर्फ भारत की तरफ से आता तो शायद Pakistan के लिए इतना सरप्राइजिंग नहीं होता, लेकिन क्योंकि ये जॉइंट स्टेटमेंट इंडिया और अमेरिका का है, जिस वजह से Pakistan के लिए भी ये स्टेटमेंट बहुत शॉकिंग है। जिसके बाद Pakistan के फॉरेन मिनिस्ट्री की तरफ से इस पर रिएक्शन आया है, जिसमें Pakistan ने इस जॉइंट स्टेटमेंट को एक तरफा और कंफ्यूजिंग बताया। साथ ही Pakistan के फॉरेन मिनिस्ट्री ने अमेरिका के डिप्टी चीफ ऑफ मिशन को बुलाकर इस पर अपनी नाराजगी जाहिर करी और मांग करी है कि अमेरिका ऐसे स्टेटमेंट Pakistan के अगेंस्ट ना दे। लेकिन अब Pakistan भले ही इस स्टेटमेंट का विरोध जाहिर करे, लेकिन फैक्ट ये है कि Pakistan के इमेज को डैमेज ऑलरेडी हो चुका है, जिससे इजीली रिकवर नहीं किया जा सकता। लेकिन इसके अलावा Pakistan के डिफेंस मिनिस्टर ने अमेरिका पर उल्टा आरोप लगाया है कि अमेरिका को अपनी ही गलती के चलते टेररिस्ट अटैक का सामना करना पड़ता है। अब ये जो स्टेटमेंट है वो अमेरिका को Pakistan के ओर अगेंस्ट कर देगा और कहीं ना कहीं पीएम मोदी के यूएसए विजिट का Pakistan पर गहरा असर हो रहा है। लेकिन आखिर कैसे अमेरिका भारत के साथ Pakistan में हो रहे टेररिस्ट एक्टिविटीज पर सहमत हुआ? क्योंकि अगर हम इतिहास को देखें तो अमेरिका और Pakistan आपस में एक अच्छा Alliance शेयर करते थे और भारत के खिलाफ वॉर में भी अमेरिका ने Pakistan को सपोर्ट किया था, जहां उस समय भारत ने रशिया के साथ अपने Alliance को मजबूत किया था। लेकिन अब अगर प्रेजेंट में देखा जाए तो अमेरिका और Pakistan के रिलेशन तेजी से खराब हुए हैं। तो वहीं भारत जो कि हमेशा से रशिया के साथ एक स्ट्रॉन्ग Alliance शेयर करता आया है, लेकिन पिछले कई सालों में भारत ने अमेरिका के साथ भी अपने रिलेशन को बहुत मजबूत कर लिया है, जिसके पीछे बहुत बड़ा रीजन है दोनों देशों की एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंसी। तो वहीं Pakistan ने लगातार ऐसे कदम उठाए जिससे अमेरिका और Pakistan के रिलेशन खराब होते चले गए। जैसे Pakistan की दो तरफा नीति, जिसमें Pakistan अमेरिका के प्रेशर के बाद अलकायदा पर एक्शन लेने के लिए तैयार हुआ, लेकिन अमेरिका के कई बार बोलने जाने के बाद भी अफगान तालिबान पर एक्शन लेने के लिए तैयार नहीं हुआ। इसके अलावा चाइना और अमेरिका के बीच लगातार फेस ऑफ बढ़ता चला गया है, जिस पर भी Pakistan ने चाइना को सपोर्ट दिखाया और अमेरिका के साथ चाइना के अगेंस्ट किसी भी तरह का स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप बिल्ड नहीं किया, जिससे अमेरिका और Pakistan के रिलेशन लगातार खराब होते चले गए। साथ ही Pakistan में पॉलिटिकल बैलेंस बिल्कुल भी नहीं है, यानी कि Pakistan में किसी भी गवर्नमेंट ने अपना पूरा कार्यकाल सर्व नहीं किया, जिससे Pakistan के लिए किसी भी देश के साथ स्ट्रॉन्ग Alliance बनाना और जिन देशों के साथ ऑलरेडी स्ट्रॉन्ग Alliance एस्टेब्लिश्ड है उन्हें बनाए रखना और ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, जिसका करंट एग्जाम्पल है अमेरिका। और कहीं ना कहीं इन सब रीज़न के चलते अमेरिका ने भारत के साथ अपने जॉइंट स्टेटमेंट में Pakistan के अगेंस्ट सहमति दी है। बाकी इंडिया और अमेरिका का स्ट्रॉन्ग Alliance चाइना और Pakistan के खिलाफ भारत के लिए कितना फायदेमंद साबित होगा, मुझे कमेंट में बताओ। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Good bye for now and have a good day to all of you.